महाराष्ट्र में इस ठंड के मौसम में भी राजनीतिक पारा हाई है। लोकसभा चुनाव से पहले महाराष्ट्र के दो गुटों पर खतरा मंडरा रहा है। शिवसेना पर अधिकार और विधायकों की अयोग्यता को लेकर आए स्पीकर के फैसले से एनसीपी का शरद पवार गुट सहम गया है। अजीत पवार के पास 40 से ज्यादा विधायक हैं और ये पवार के लिए चिंता की बात है। शिवसेना में अयोग्यता का मामला खत्म होने के बाद शरद पवार की पार्टी एनसीपी में टूट को लेकर बहुत जल्द फैसला आ सकता है। सूत्रों की माने तो एनसीपी विधायकों की अयोग्यता वाले मामले में 31 जनवरी तक फैसला आ सकता है। बीते दिन महाराष्ट्र विधानसभा के स्पीकर ने शिवसेना और उसके विधायकों को लेकर फैसला सुनाया। इस फैसले ने एकनाथ शिंदे गुट में नई जान फूंक दी, तो वहीं उद्धव गुट को करारा झटका लगा है। पार्टी पर अधिकार मामले में स्पीकर राहुल नार्वेकर ने फैसला सुनाते हुए एकनाथ शिंदे गुट को शिवसेना के संविधान के मुताबिक असली गुट बताया। स्पीकर ने पार्टी के संविधान, संगठन के ढांचे, विधायक और सांसदों के बहुमत को आधार बताते हुए ये फैसला सुनाया है, जिसने शरद पवार की टेंशन को हाई कर दिया है। वहीं अब 16 जनवरी से एनसीपी में पड़ी फूट को लेकर सुनवाई होगी। कहा जा रहा है कि इस मामले में 31 जनवरी तक फैसला आ सकता है, लेकिन शिवसेना मामले में आए फैसले ने एनसीपी के शरद पवार की चिंता को बढ़ा दिया है, क्योंकि माना जा रहा है कि जिस आधार पर एकनाथ शिंदे के गुट में फैसला आया है, उसी आधार पर अजीत पवार के पक्ष में भी फैसला आ सकता है। और अगर स्पीकर का फैसला अजीत पवार के पक्ष में आता है तो शरद पवार और उनकी टीम के लिए ये बड़ा झटका हो सकता है। शिवसेना पर फैसला आने के बाद आए शरद पवार के बयान भी कुछ इसी तरफ इशारा कर रहे हैं कि शरद पवार को आने वाले खतरे का अंदेशा है। तभी शरद पवार ने कहा कि हम इस बात से इनकार नहीं कर सकते कि दूसरे मामलों पर विचार के दौरान भी इन तरीकों को लागू नहीं किया जाएगा। इससे साफ है कि शरद पवार पार्टी के भविष्य को लेकर आशंकित है कि फैसला अजित पवार के पक्ष में जा सकता है। वहीं जानकारों का भी यही मानना है, क्योंकि स्पीकर राहुल नार्वेकर ने शिवसेना मामले में चुनाव आयोग की बात को आधार बनाया था और जानकारों का यही कहना है कि शिवसेना मामले में जो तर्क दिए गए हैं वही एनसीपी विभाजन पर भी लागू होगा, जिसके कारण अजीत पवार गुट को ही असली एनसीपी घोषित किया जा सकता है, जिससे शरद पवार का भविष्य लोकसभा चुनाव से पहले खतरे में पड़ सकता है। फिलहाल के लिए इतना ही। आप देखते रहिए AajKiKhabar।